वर्ड बताया था।
खंड मीठे लोग डोगरे like people of Jammu are as sweet as sugar तो you have to repeat it खंड मीठे लोग डोगरे।
हाँ तो जम्मू के लिए मैं यही कहूँगी कि खंड मीठे लोग हैं ये डोगरी जो लोग हैं बहुत खंड मीठे लोग हैं। एंड ये स्वीटू मेरे पास बैठी है ऑलरेडी एंड आप सब लोग भी स्वीट हैं सो
टीवी इंडस्ट्री की जानी मानी अभिनेत्री डॉली जी मेरे साथ हैं और एक लंबा इतिहास, लंबा करियर, उसके साथ फिटनेस फ्रीक परिवार को भी देख रही हैं और महिलाओं के लिए एक मिसाल बन रही हैं कि वाकई देश की बेटी ने नाम रोशन किया और देश की बेटी अपने कला के माध्यम से लोगों को सिखा रही है, समाज का आईना भी दिखा रही है। तो डॉली जी, सबसे पहले तो आपका जम्मू कश्मीर में स्वागत है। ये पहली बार आई हैं जम्मू कश्मीर या इससे पहले भी यहाँ पर आना हुआ?
बचपन में आई थी जब मैं कुछ 18-19 साल की थी तब आई थी वैष्णो देवी जी के मंदिर में दर्शन करने के लिए। और उसके बाद अभी आई हूँ ऊर्जा की ऊर्जा जी के शो के लिए।
कुछ यादें हैं जम्मू कश्मीर को लेकर, क्योंकि आपने कहा जब आप टीनेजर थे आप आई थी, कुछ यादें हैं फैमिली के साथ?
कुछ यादें हैं यस फैमिली ट्रिप था मेरे मामा जी भी थे जो अभी नहीं रहे तो हमने बहुत एंजॉय किया था। बच्चे थे वो बोलते ना जवान खून था <laughs> तो हम लोग सीधा यहाँ से ऊपर पैदल चल कर गए थे। हमने कोई वो पिट्ठू नहीं किया था कुछ नहीं। हम लोग रनिंग करते करते ऊपर वैष्णो देवी जी के मंदिर गए थे।
तो अभी जम्मू में कितना बदलाव देख रही हैं, क्योंकि वो समय अलग था और आज समय जो है अलग है।
अभी तो देखिए इतनी सारी सुविधाएँ हो गई हैं जैसे चॉपर्स आ गए हैं और भी काफ़ी सुविधाएँ हो गई हैं। अभी दर्शन करने बहुत आसान हो गए हैं। तभी तभी भी आसान थे लेकिन तभी वो इतनी सारी सुविधाएँ नहीं थी। तो बदलाव तो काफ़ी है।
यानी आप डेवलपमेंट देख रही हैं जम्मू कश्मीर में?
डेफिनेटली डेवलपमेंट देख रही हैं बहुत ज़्यादा बदल गया है। मुझे तो याद ही नहीं कि वो बचपन का जो मैंने देखा था जम्मू और ये काफ़ी चेंजेस हो गए हैं काफ़ी
काफ़ी काफ़ी चेंजेस और अभी अभी आपके करियर के हिसाब से बात करें तो काफ़ी लंबे समय के बाद कम बैक कितना मुश्किल रहा और परिवार का कितना साथ रहा?
मुश्किल तो बहुत रहा क्योंकि फिर से स्क्रैच से शुरू करना पड़ा तो काफ़ी मुश्किल रहा। अभी भी वो मुश्किल जो मुश्किलें हैं वो अभी भी हैं। परिवार का साथ नहीं होता तो डेफिनेटली नहीं कर पाती थी।
अच्छा, आपकी फील्ड में कंपटीशन कितना होता है?
हाँ वो तो आपको पता चल ही रहा है कंपटीशन तो इतना ज़्यादा है कि पूछिए मत। अगर आप नहीं है तो दूसरा रेडी बैठा है आपकी जगह लेने के लिए तो कंपटीशन तो बहुत है।
अच्छा, नेपोटिज्म का कुछ दिखता है वहाँ पर? क्योंकि सुशांत का जब हमने केस देखा तो काफ़ी ज़्यादा ये बात की चर्चा हुई। नेपोटिज्म टीवी इंडस्ट्री में है, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री तो उजागर हो गई।
नेपोटिज्म तो है no doubt about that but हमारी जो ऑडियंस है वो भी बहुत स्मार्ट है। डेफिनेटली वो आपके थोड़ा जो आपकी ख़ानदान जो है वो आपको थोड़ा सा बैकअप जो है वो आपको सपोर्ट करते हैं लेकिन जो ऑडियंस के सामने आते हैं अगर ऑडियंस को नहीं पसंद है तो नहीं पसंद है।
बैकअप। अच्छा, आपको कोई भूलता नहीं है क्योंकि आप उस समय से 90 से, I think so आप 90 से ही चल रहे हैं, तो फर्स्ट जो आपका सीरियल था वो आपको कैसे मिला और क्या एक्सपीरियंस रहा उसके बाद?
नाइन्टी नाइन्टी।
फर्स्ट जो मेरा एक्सपीरियंस था बहुत अच्छा रहा। मेरी शुरुआत बालाजी टेलीफिल्म से हुई थी एकता कपूर के साथ।
एकता कपूर के साथ।
तो उनका मैंने पंजाबी सीरियल किया था बीइंग अ पंजाबी। सो मैंने उनका पंजाबी डी डी वन के लिए किया था। तो there there she saw me first time and she said I take you in my Hindi serial also. And as she promise उन्होंने लिया भी मुझे और कलश मेरी पहली ब्रेक थी और मैं आज तक उनके साथ करती आ रही हूँ। मतलब मैं अभी परिणीति कर रही हूँ, मैंने उनके साथ कलश फ़र्स्ट किया था, कलश टू भी किया था। तो I guess मैं thank God कि you can say एकता एकता मैं मुझे भूली नहीं अभी तक।
भूले नहीं हैं लोग लोग भूले नहीं।
मैं जब भी फ्री होती हूँ डेफिनेटली वहाँ से कॉल आ जाता है and I am working again.
अच्छा फिटनेस के लिए महिलाओं को क्या करना चाहिए? आप वर्किंग वुमेन भी हैं, फैमिली भी देख रही हैं, लेकिन फिटनेस फ्रीक भी है क्योंकि इंस्टा पे तो आपकी बहुत ज़्यादा वीडियोस, फोटोग्राफ्स जो है वायरल होती हैं, तो आप क्या करते हैं? आपका क्या रूटीन रहता है?
देखिए, इसके लिए डेडिकेशन भी होना डेडिकेशन होना भी बहुत ज़रूरी है। मेरे में बहुत ज़्यादा डेडिकेशन है। अगर मैं दो तीन दिन जिम नहीं जाऊँ तो मुझे थोड़ा सा डिप्रेशन फील होने लग जाता है। सो फिटनेस फ्रीक होना बहुत ज़रूरी है। हम महिलाएँ क्या करते हैं, हम महिलाएँ क्या, हम भी like people like a human, we just think कि नहीं यार आज बहुत काम कर लिया, ये छोड़ देते हैं, आज जिम नहीं जाते।
लेजीनेस बहुत है।
तो मैं सोचती हूँ जैसे दूसरी सा, सारी चीज़ें ज़रूरी है, वैसे आपकी बॉडी भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तो उसका ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि
अच्छा ऊर्जा जी के लिए कुछ कहना हो तो she smiling there, she is thinking she has not said anything about me.
<laughs> नहीं, ऊर्जा जी के लिए तो मैं डेफिनेटली मेरे पास बहुत सारे स्वीट वर्ड्स हैं, क्योंकि इतना प्यारा काम कर रही हैं ये, महिलाओं को आगे लेकर आ रही हैं, उनके जिस जिस फील्ड में हैं उन्हें अप्रिशिएट कर रही हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है क्योंकि आप कोई एक फील्ड पकड़ कर उसको ऑर्गेनाइज़ करते हैं, वो अवार्ड्स अरेंज करते हैं, वो फिर भी मैं नहीं होता है।
और जब तक एप्रिसिएशन नहीं होता तो मज़ा नहीं आता।
और इनका तो फील्ड ही ऐसा कि इन्होंने हर एक फील्ड से महिलाओं को उठाया है, जो बहुत अच्छी बात है।
अच्छा jammu के लिए कुछ कहना हो तो क्या कहोगे इन योर वर्ड्स?
अभी आपने क्या वर्ड बताया था?
खंड मीठे लोग डोगरे, like people of Jammu are as sweet as sugar, तो you have to repeat it, खंड मीठे लोग डोगरे।
हाँ, तो jammu के लिए मैं यही कहूँगी कि खंड मीठे लोग हैं ये डोगरी जो लोग हैं, बहुत खंड मीठे लोग हैं। एंड ये स्वीटू मेरे पास बैठी है ऑलरेडी, एंड आप सब लोग भी स्वीट हैं। सो
अच्छा jammu में दोबारा शूटिंग के लिए कब आएंगे? घूमने के लिए तो आएंगे ऊर्जा जी के साथ, लेकिन शूटिंग के लिए कब आएंगे? Have you decided something?
नहीं, ऐसा तो कुछ डिसाइड नहीं हुआ। देखिए, माता जी का जब बुलावा होगा हम डेफिनेटली फिर शूटिंग के लिए आ जाएंगे।
और अपने डायरेक्टर्स को कुछ सजेस्ट करेंगे कि प्लीज़ jammu भी आ जाइए, कहाँ आप कश्मीर जाते हैं लेकिन jammu भी पीछे नहीं है।
पक्का पक्का, डेफिनेटली आई जस्ट जाइए शूटिंग के लिए।
चलिए, साफ तौर पर हमारे साथ डॉली जी थी और एक नम-, लंबा इतिहास है और एक बहुत बड़ा नाम है टीवी इंडस्ट्री का, और अपनी मेहनत और कला के माध्यम से इन्होंने अपना लोहा मनवाया है और आज भी फिटनेस फ्रीक के नाम से इनको जाना जाता है। बहुत सी महिलाएं इनसे इंस्पिरेशन लेती हैं और कहती हैं कि हमें इनकी तरह बनना है, लेकिन कैसे बनना है वो भी आपको राज आज पता चल गया। आप ही हमारे साथ बने देखते हुए jammu की रिपोर्ट।